क्वेश्चन नंबर सिक्स में इन्होंने बोला है describe how the two figures these two figures कैसे एक दूसरे के से मिलते जुलते हैं कैसे डिफरेंट हैं एंड कौन से which box has larger lateral surface area कौन से बॉक्स जो है लार्जर लेटरल सरफेस area रखते हैं। तो पहले इन सिलेंडर का और इसका हमें, पहले इसका हम फाइंड आउट करते हैं डायमीटर रेडियस उसके बाद इसका lateral surface area find out करेंगे। उसके बाद हम इस क्यूब का lateral surface area find out करेंगे। तो करके देखते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर जो सिक्स में गिवन है वो मैंने लिख लिया यहाँ पे। ठीक है? डायमीटर जो है सिलेंडर का सेवन सेंटीमीटर तो रेडियस सेवन बाई टू हो जाएगा, है ना? हाइट जो है सेवन सेंटीमीटर क्योंकि इसमें हाइट सेवन सेंटीमीटर गिवन है। लेटरल सरफेस area जो है सिलेंडर का फाइंड आउट करने का फॉर्मूला होता है टू पाई आर एच तो बस यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो टू इंटू जो पाई की वैल्यू है twenty two by seven R जो है कितना है? Seven by seven by two and H जो है सेवन है। तो बस इसकी तरीके से हमें फाइंड आउट कर लेना है। सेवन से सेवन डिवाइड हो जाएगा, टू से टू डिवाइड हो जाएगा, ट्वेंटी टू इंटू सेवन करोगे तो क्या आएगा? One fifty four centimetre square. तो हमें जो लेटरल सरफेस area सिलेंडर का तो पता चल गया। अब ऐसे ही हमें फाइंड आउट करना है। Now lateral surface area of cube, उसका फॉर्मूला क्या होता है? Four L square. Four into L क्या है यहाँ पे? सेवन, देख सकते हैं लेंथ ब्रेड्थ एंड हाइट, तो तीनों सेवन है तो सेवन लिख दो यहाँ पे। Seven into seven into seven, seven का क्यूब नहीं <laughs> सेवन का स्क्वायर है ना, फोर एल स्क्वायर, तो बस सेवन इंटू सेवन तो क्या हो जाएगा? सेवन सेवन जा forty nine, forty nine into four करोगे तो ये हो जाएगा one ninety six centimetre square. तो आपको देखने से ही लग रहा है कि किसका सरफेस area ज्यादा है, क्यूब का, तो बस लिख दो hence the cube, hence the cube has larger lateral surface area, that's it. तो ये था क्वेश्चन नंबर सिक्स, है ना। I hope आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन में a close cylinder tank of radius seven metre, height three metre, made from a sheet of metal. Metal से उन्होंने एक सिलेंड्रिकल टैंक बनाया है जिसकी, जिसका रेडियस और हाइट दिया है। How much sheet of metal is required, तो कितना रिक्वायर्ड होगा, तो सिंपली हमें total surface area find out कर लेना है सिलेंडर का, उससे हमें पता चल जाएगा कितना रिक्वायर्ड होगा। तो देखते हैं इसको करके। सो क्वेश्चन में जो गिवन है वो मैंने लिख दिया। रेडियस सिलेंडर का जो है सेवन मीटर है सेंटीमीटर, हाइट जो है three centimetre. Total surface area cylindrical tank का क्या होता है, two pi R into H plus R. तो बस इसी में इसकी वैल्यू पुट कर देनी है हमें, है ना।
तो लिखो यहाँ पे two multiply by twenty two by seven, R जो है सेवन, पाई की value twenty two by seven and bracket में क्या हो जाएगा थ्री प्लस आर जो है सेवन है। तो बस फाइंड आउट कर लो, सेवन से सेवन डिवाइड हो जाएगा, twenty two into four, twenty two into two forty four, और ये प्लस करोगे तो टेन हो जाएगा। तो हमारा क्या आंसर आ गया four hundred forty metre square. तो दैट मीन्स कि इतने जो है, अ, मीटर का शीट रिक्वायर्ड होगा। तो यहाँ पे लिख दो hence four hundred forty metre square metal sheet is required, right. तो ये था question number seven. Question number eight में इन्होंने बोला है lateral surface area of hollow cylinder, cylinder is four thousand two hundred twenty four centimetre square. It is cut along the its height and formed a rectangular sheet. मतलब इसी को इन्होंने शीट में कन्वर्ट कर दिया जिसका ब्रेड्थ थर्टी थ्री सेंटीमीटर है। अब उस रेक्टेंगल का perimeter फाइंड आउट करना है, तो बहुत ही ईजी है। लेटरल सरफेस एरिया को बराबर कर दो रेक्टेंगुलर शीट के। तो मैंने यहाँ पे इसको लिख रखा है, देखो lateral surface area of hollow cylinder is जो गिवन है वो लिख दिया four two two four centimetre square. Rectangular sheet को ये दे रखा है थर्टी थ्री सेंटीमीटर। तो अब ध्यान से देखो इन्होंने इसी को इसमें तो कन्वर्ट किया है, तो दोनों ही तो बराबर हो जाएँगे। तो लेटरल सरफेस एरिया जो है सिलेंडर का क्या होता है, यहाँ पे जो गिवन है वो लिख दो four two two four equals to area क्या होता है रेक्टेंगुलर शीट का, एल इंटू बी। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमें लेंथ दी है नहीं ब्रेड्थ दी है तो थर्टी थ्री, तो four two two four equals to L into thirty three है ना। तो थर्टी थ्री इसको डिवाइड कर देगा तो एल की वैल्यू क्या आ जाएगी हमें four two two four divide by thirty three, इसको डिवाइड करोगे तो वन ट्वेंटी एट सेंटीमीटर आ जाएगा। तो हम लिख देंगे कि now the length of rectangular sheet is one twenty eight centimetre. तो हमें perimeter फाइंड आउट करना, तो perimeter ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है two into L plus B. तो टू टू इंटू एल क्या है one twenty eight, breadth thirty three थी, तो आंसर क्या आ जाएगा two into one one sixty one. तो आंसर आ जाएगा टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व एंड टू वन जा two three, three twenty two centimetre. तो ये हमने फाइंड किया perimeter ऑफ रेक्टेंगल। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं the perimeter of rectangular sheet will be the three twenty two centimetre. तो ये था क्वेश्चन नंबर एट, है ना। क्वेश्चन नंबर नाइन में road roller takes seven fifty complete revolution to move once over to level a road. Road को लेवल करने के लिए एक बार में seven twenty, seven fifty revolution complete करता है ये, है ना। Find the area of the road if the diameter of the road roller is eighty four centimetre and length is one metre. तो पहले जो गिवन है वो लिख लेते हैं, फिर एरिया फाइंड आउट करेंगे रोड रोलर का, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर, अ, 9 में डायमीटर जो है रोड रोलर का 84 सेंटीमीटर गिवन है, तो इसको डिवाइड करोगे तो हमें रेडियस मिल जाएगा 42 सेंटीमीटर, है ना। रेडियस फाइंड आउट करने का तरीका होता है डायमीटर को 2 से डिवाइड कर दो। लेंथ जो है रोड रोलर की हमें गिवन है 1 मीटर, तो 1 मीटर है, ये मीटर है और ये सेंटीमीटर, तो एक यूनिट होना चाहिए, इसलिए हमने इसको 100 सेंटीमीटर लिख दिया। और ये लेंथ है तो कर्व सरफेस एरिया में लेंथ को हम हाइट ही कंसीडर कर लेते हैं क्योंकि उसका फॉर्मूला 2 पाई आर एच है। तो बस इसी फॉर्मूले में हमें इन सबको पुट कर देना है, two into twenty two by seven into R जो है वो क्या गिवन है 42 इंटू हंड्रेड क्या है हाइट है। अब सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू होता है, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, तो सिक्स टू ज़ा twelve, twelve into twenty two into hundred क्या हो जाएगा 26400 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये हमने इसका curve surface area road roller का फाइंड आउट कर लिया। अब जब यहाँ पे एरिया हमें यहाँ पे लिखो area covered by road roller in 750 revolution क्या, अ, क्या होगा यहाँ पे इक्वल्स टू 26400 इंटू 750, आंसर आ जाएगा 198000, नहीं 1234 और ये हो जाएगा 5, है ना, 1 2 3 4 5, इतना आ जाएगा हमें सेंटीमीटर स्क्वायर। लेकिन ये सेंटीमीटर स्क्वायर में है और अगर हम इसको मीटर स्क्वायर में चेंज करें तो ये हो जाएगा 1980 मीटर स्क्वायर। क्यों? क्योंकि होता है 1 metre square equals to 10,000 centimetre square. तो इस तरीके से 1980, तो इसको हम इससे डिवाइड कर देंगे, चार जीरो चार जीरो डिवाइड हो जाएगा तो 1980 मीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो लिख दो hence the area of the road is 1980 metre square, है ना। तो ये था क्वेश्चन नंबर 9। कुछ भी नहीं किया, बस जो गिवन था वो लिख दिया, curve surface area find out कर लिया, क्योंकि जो एरिया कवर्ड किया जाता है रोड रोलर के द्वारा इन 750 रिवोल्यूशन में, तो इतना है तो इनका 750 मल्टीप्लाई कर दो, इतना सेंटीमीटर आ जाएगा। अब जब सेंटीमीटर आ गया तो हमें मीटर में भी बता दो, अदरवाइज ये भी ठीक है, ठीक है, दोनों आंसर ठीक है, आप मीटर में भी कर सकते हो सेंटीमीटर में भी कर सकते हो, बट जो आंसर गिवन होगा उसके अकॉर्डिंग कर दो। मीटर में आंसर गिवन है तो हमने मीटर में चेंज कर दिया, that's it. क्वेश्चन नंबर 10 करते हैं। A company packages its milk powder in a cylindrical container whose base has a diameter of 14 centimeter and height 20 centimeter. Company places a label around the surface of container. जैसे कि आप देखे होंगे ऐसे, अ, लेबल आता है ना कंटेनर के, अ, पूरे च-, चारों तरफ लगा रहता है, उसका जो है उन्होंने बोला है 2 centimetre from the top and bottom, what is the area of label.
तो सिंपल ये दोनों छूटा है ऊपर नीचे, तो बस ये ये कवर्ड है, तो बस यही फाइंड आउट करना है। पहले जो चीजें गिवन है वो लिख देती हूँ, उसके बाद समझाती हूँ। सो डायमीटर में सिलेंड्रिकल कंटेनर का दिया है 14 सेंटीमीटर, रेडियस क्या हो जाएगा, 2 से डिवाइड करने के बाद 7 सेंटीमीटर मिल जाएगा। हाइट जो है कंटेनर का 20 सेंटीमीटर दिया है, तो अभी हमें हाइट फाइंड आउट करना है किसका, लेबल का। वो क्या हो जाएगा, 20 माइनस टू माइनस टू जो है 16 सेंटीमीटर। ये कैसे होगा देख सकते हैं, ये ऊपर नीचे two two centi, two two centimetre छोड़ रखा है, तो बस 2 ये और ये 2 ये, तो 4 को माइनस कर दो 20 में से, क्योंकि हाइट जो है कंटेनर की 20 है, तो 16 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो इस तरीके से हमें जो लेबल का है 16 सेंटीमीटर मिल गया। तो बस 2 पा इसमें इस फॉर्मूले में सब वैल्यू पुट कर दो, two into twenty two by seven into seven, और जो हाइट है वो क्या है 16 है। अब बस फाइंड आउट कर लो, 7 से 7 डिवाइड हो जाएगा, इन सब का मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा 704 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो बस आंसर हो गया। Hence the area of the label is 704 centimetre square. तो आई होप आपको ये एक्सरसाइज समझ में आई होगी, और वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं हम नेक्स्ट एक्सरसाइज में, है ना, तब तक के लिए बाय।